दोस्तो हाल ही में इंटरनेट के फेमस इंफ्लूएंसर पुनीत सुपरिश्टार तब बहुत चर्चा में आ गए जब वो विग बॉस के घर में तो गए लेकिन पहली ही दिन उन्होंने घर में इतना हंगामा किया कि उन्हें गर से निकाल दिया गया दोस्तो पुनीत की वीडियोज को अकसर मिम्स में यूज किया जाता है उन्हें लौड पुनीत भी बोला जाता है और गौड आफ मिम्स भी बोला जाता है बड़ी संख्या में लोग पुनीत को जानते हैं और पसंद करते हैं पर उनके बारे में या उनकी लाइफ के बारे में हर कोई नहीं जानता इसलिए आज हम लेकर आए हैं पुनीत सुपरिस्टार की बायोग्राफी वीडियो काफी ज़्यादा इंट्रेस्टिंग होने वाला है इसलिए एंट तक जरूर देखें तो चलिए बात करते हैं शुरू से पुनीत सुपरिस्टार का जन्म साल 1992 में गाजियवाद उत्तर प्रदेश में एक लोवर मिडल क्लास फेमिली में हुआ उनकी एज अभी 31 यर्स है जब बेक बॉस में किसी ने उनसे उनकी उम्र पूछी तो उन्होंने कोई सीधा जवाब नहीं दिया पुनीत को बचपन से ही कमी के कारण पूरी नहीं हो पाई वो 12 तक ही पड़े हैं जिसके उन्होंने एकजाम भी नहीं दे पाई थे पढ़ाई पूरी करने के बाद पुनीत कुछ साल ऐसे ही घर में रहे पर फिर कुछ टायम बाद वो एक कमपनी में जॉब करने लगे वो जिस कमपनी में जॉब कर दी जॉब छोड़कर वो घर में ही रहने लगे ये बात साल 2016 की है पुनीत के पास उस समय एक बारा तेरा हजार रुपए का फौन था जिससे वो लिप सिंग वीडियो टिक टॉक पर बनाया करते थे पुनीत सुबै से साम तक कुछ नहीं करते थे सिर्फ वीडियो ही बनाते रहते थे उन्होंने कुछी टाइम में हजारों वीडियो टिक टॉक पर डाल दी थी काफी लंबे समय तक वो घर पर पड़े रहे इसलिए उनकी मापापा ने उन्हें सुनाना सुरू कर दिया एक बार तो उन्हें घर पर बहुत ज़्यादा ताने सुनने पड़े जिससे उनका मूड बहुत ज़्यादा खराब हो गया और इसी दिन गुस्से में उन्होंने अपनी आवाज का एक वीडियो बनाया जिसमें वो अपना डेली रूटीन बता रहे थे अभी अभी उठाओं मैं फिरी की चाय पिऊंगा नाओंगा रील्स की वीडियो बनाओंगा अपने माबब की गालियां खाओंगा और रात को फिरी का खाना खाके अपने माबब के टुकडों पर पलके सो जाओंगा ये वीडियो बनाकर पुनीद फॉन घर पर रख कर बाहर चले गए क्योंकि उनका मूर खराब था लेकिन जब वो साम को आये तो बहुत कुछ बदल चुका था उनकी वो वीडियो वाइरल हो गई थी सुभा उनके 2200 फॉलोवर्स थे जो रात तक 34,000 हो चुके थे उनके वोईस पर बड़ी बड़ी सेलेबिटीज ने लिपसिंग की थी ये सब देखकर पुनीत खुसी से जूम उठे और उन्होंने और ज़्यादा वीडियो बनाना स्टार्ट कर दिया इसके बाद उनका एक और वीडियो बहुत ज़्यादा वाइरल हो गया ऐसे ही पुनीत एक फेमस टिक टॉक स्टार बन गए लेकिन साल 2020 में टिक टॉक बैन हो गया टिक टॉक बैन होने के बाद पुनीत ने और भी जगे वीडियो इस डाली पर नहीं चली सब लोग बोलने लगे कि पुनीत सुपरेस्टार अब खत्म हो गया ये क्रिंज वस टिक टॉक पर ही चलता था इन सब को अनसुना कर पुनीत लगाता रील्स पर अपना वही कंटेंट डालते रहे और कुछ टाइम बाद कई मीम पेज उनकी वीडियो यूज करने लगे यहां से पुनीत फिर से सोसल मीडिया पर फेमस हो गए और पहले से जादा फेमस हो गए उन पर फेमस यूट्यूबर ट्रिगरड इंसान ने भी एक रोस्ट वीडियो बनाया जहां से भी उन्हें काफी पॉपुलरिटी मिली साथ ही उन्हें मिले लौड पुनीत और गौड ओफ मिमस जैसे नाम ना सिर्फ उन्हें फेम मिला पुनीत सोसल मीडिया से अच्छी खासी इंकम भी करने लगे उनकी पागल पंती वाली वीडियो बड़ी संख्या में लोग पसंद करतें सोसल मीडिया पर बड़ी फैन फॉलॉइंग की बज़े से पुनीत को मौका मिला बिग बॉस के घर का हिस्सा होने का पुनीत की एंट्री पर वो बहुत ज्यादा अजीव बातें कर रहे थे जैसी वो हमेशा करते हैं तो सलमान खान ने पूचा क्या तुम ऐसी ही बाते हो तो उन्होंने बोला हां सर में ऐसा ही हूँ बिग बॉस के प्रीमियर में जनता की आवाज नाम से कुछ जज बैठे थे उन्होंने पुनीत की रेंक बहुत नीचे गिरा दी जिस बज़े से पुनीत भड़क गए और उन्होंने बिग बॉस के घर में बहुत हंगामा किया उन्होंने घर में किसी से ठीक से बात नहीं की यहां तक कि उन्होंने बिग बॉस से भी ठीक से बात नहीं की वो केवल यूट्यूवर फुकरा इंसान और मनीसा रानी से ठीक से बात कर रहे थे ना सिर्फ Root Behavioral के उन्होंने Big Boss के घर में बहुत तोड़ फोड मचाई इसलिए Contestant Voting से उन्हें बाहर कर दिया गया उनके बाहर होने के बाद बहुत से Social Media Influencer और YouTuber नाराज हो गए और पुनीत की Re-Entry की मांग होने लगी चले दोस्तों पुनीत के बारे में कुछ और Interesting बातें जान लेते हैं पुनीत अपनी कमाई से लोगों की मदद भी करते हैं जो वीडियो अकसर Social Media पर वाइरल होते दिखते हैं पुनीत अब तक 5-6 लाग वीडियोज पोस्ट कर चुके हैं पुनीत का एक YouTube चैनल भी है जिस पर वो ब्लोग वीडियोज डालते हैं पुनीत की हाइट की बात करें तो उनकी हाइट 5-7 इंच है और उनके Relationship स्टेटस की बात करें तो वो फिलहाल सिंगल हैं और वो कहते हैं कि वो अभी तक किसी भी Relationship में नहीं रहे हैं तो फ्रेंट्स ये थी बायोग्राफी पुनीत कुमार की जिने आप पुनीत सुपरिस्टार के नाम से भी जानते हैं उम्मीद है वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी वीडियो एंड तक देखा है तो वीडियो पर अपना रिस्पोंस जरूर दें अच्छी लगी तो लाइक, सियर और कमेंट करें आपकी हर कमेंट हमारे लिए बहुत वैल्यू रखती है साथ ये अगर आप हमसे इंस्टग्राम पर भी जोड़ना चाहते हैं तो जरूर फॉलो करें वीडियो एंड तक देखने के लिए थैंक्स हमारी हर अपडेट से जोड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर वैल आइकॉन प्रेस कर लें तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं अगले वीडियो में